जैन फाउंडेशन के अंतर्गत जैन शाला के अंदर श्री आनंद गंदी आनंदघन जी चौबीसी के छठे स्वाध्याय के अंदर आप सभी का स्वागत है। आज हम छठे तीर्थंकर श्री पद्म प्रभ स्वामी के ऊपर जो आनंदघन जी महाराज ने स्तवन की रचना की है, उसके ऊपर स्वाध्याय करने वाले हैं। और मुझे आशा है कि आप सब पिछले स्वाध्याय के रिकॉर्डिंग्स भी सुनते होंगे, जिससे हम इस स्तवन का स्वाध्याय और अच्छे से कर सकें। आज की स्वाध्याय के लिए मैं स्वागत करता हूँ डॉक्टर रमजान भाई हसनिया का जैन शाला की इस मंच के ऊपर। रमजान भाई प्रणाम।
हाँ जी, प्रणाम नील भाई। आपको और हमारे साथ जुड़े हुए सभी साथियों को, सभी अभिभावकों को। श्री आनंदघन चौबीसी स्वाध्याय का आज छठा सोपान हम सर करने जा रहे हैं। तो आरंभ में गुरु महाराज, उपाध्याय श्री भुवन चंद्र जी महाराज को और आप सभी भावकों को भी प्रणाम, आनंदघन जी महाराज को भी प्रणाम। कभी कभार ऐसा लगता है कि जैसे आ, ऐसे संत कवि कुछ इस प्रकार से हमारे जीवन में आ जाते हैं कि हमारी दिशा और दशा दोनों बदल दें। एक एक करके यह स्तवन जिस जिनमें से हम सब बारी बारी से गुजर रहे हैं, वो स्तवन हमें कुछ अलग ही भाव प्रदेश में लेके जा रहे हैं और कुछ अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में से उठकर अपने आप के लिए सोचने पर मजबूर कर रहे हैं, भीतर की ओर जाने को मजबूर कर रहे हैं। तो हमारी, हमने जो कहा है, आनंद की यात्रा का यह छठा पड़ाव है। आगे के स्तवन में हमने तीन अवस्थाएं देखी। आनंदघन जी महाराज ने हमें बताई आत्मा की तीन अवस्थाएं, और उन तीन अवस्थाओं में बहिरात्मा, अंतरात्मा और परमात्मा, और इन तीनों के बीच तीन जो अलग-अलग पड़ाव हैं, पामर में से परम तक की यात्रा की बात हमने अगले स्तवन की चर्चा करते हुए की थी। तो यह बहिरात्मा से परमात्मा तक की यात्रा, पामर से परम तक की यात्रा कैसे होगी? देखिए, हमें, हम जहां हैं उस स्थिति का भान होना यह भी अपने आप में बड़ा दर्शन है।
कितने ऐसे हैं जीव जिनको पता ही नहीं कि वो कहाँ है, या फिर वो ऐसी भ्रमणा में है कि वो सही जगह पे हैं और सही कर रहे हैं। हम जहाँ हैं वहाँ से आगे का रास्ता, आगे भी बहुत बड़ा सफर है या आगे की भी जा सकते हैं। यह डेस्टिनेशन ही लास्ट नहीं है, यह यात्रा आगे ले जाएगी और वहाँ ऐसे ऐसे पड़ाव आएँगे और हमसे आगे चले गए जो आत्मा है वो कहाँ तक पहुँचे हैं, इस बात का परिचय होना, केवल परिचय मैं यहाँ पे स्थूल अर्थ में बता रहा हूँ, वो भी अपने आप में एक डेस्टिनेशन है, वो भी अपने आप में एक बड़ा पड़ाव है। बहुत सारे लोग हैं जिनको यह भी, आप जो बहिरात्मा की बात हम कर रहे थे तब हमने कहा था कि उनको ये पता भी नहीं है और सोचने की फुर्सत भी नहीं है। तो हम सभी भाग्यवान हैं कि हम इस पड़ाव तक तो कम से कम पहुँचे हैं। आनंदघन जी महाराज यहाँ पे कहते हैं, पद्म प्रभ जिन तुझ मुझ आंतरू रे। तो भगवान और मेरे बीच अंतर आ गया है। कैसे आ गया है उसकी बात तो हम आगे कर रहे हैं, लेकिन मुझे यही बात पहले करनी है कि एक ही स्थिति में से दोनों जीवात्मा आगे चल रहे थे, उसमें से एक कहाँ के कहाँ पहुँच गए और हम यहीं के यहीं रह गए। अरे यह अफसोस, हाँ? अगर हमने कहा यात्रा शुरू की हो और हमारे साथ चलने वाला यात्री वो डेस्टिनेशन तक पहुँच गया हो और हम यहीं के यहीं बैठे हों, तब जो भाव आता है वैसा ही भाव इस स्तवन में है। तो ऐसा ही एक स्तवन मोहन विजय जी महाराज साहब का है। મોહન વિજયજી મહારાજ સાહેબ ગુજરાતીમાં કહીએ ઓલંભડા માટે, ઠપકો, ઓલંભો એટલે ઠપકો, ठपका देने के लिए प्रसिद्ध है। उनके स्तवन में एक એક હિન્દીમાં એને શું કેવું મને અત્યારે તાત્કાલિક સૂઝતું નથી, પણ ભગવાનને ઠપકો આપે છે કે અરે તમે તો ભગવાન થઈને બેસી ગયા અને અમારી કઈ ચિંતા બિંતા કરો છો કે નહીં? તો એ પણ ભક્તિની એક ભાષા છે. તો એમાં એવું એક સરસ મજાનું સ્તવન છે. બાળપણે આપણે સસનેહી રમતા નવ નવ વેશે, આજ તુમે પામ્યા પ્રભુતાઈ અમે તો સંસાર નિવેશે. ઓ પ્રભુજી ઓલંબડે મત કીજો, ઓ પ્રભુજી ઓલંબડે મત કીજો. હવે ખીજાઈ નહીં જતા, ગુસ્સે નહીં થતા, હું સાચું કહું છું. બાળપણે આપણે સસનેહી રમતા નવ નવ વેશે. આપણે નાના હતા, हम छोटे थे, साथ में खेलते थे। छोटे थे मतलब एक ही अवस्था के हम जीव थे। રમતા નવ નવ વેશે, एक ही प्रकार के जीवन में से गुजर रहे थे। आप खाते पीते सोते थे, हम भी खाते पीते सोते थे, खेलते थे, नाचते थे, गाते थे, हँसते थे, रोते थे, आप भी वही करते थे। पता नहीं यह कैसे हमारे बीच का अंतर बढ़ गया। हम्म? किसी ने बड़ा अच्छा समझाया कि मैं भी अपनी गली में दौड़ता था, आप भी दौड़ते थे, लेकिन मैंने अपने दौड़ना तो मैंने शुरू रखा, आपने दौड़ने को लक्ष्य बना लिया और आज आप मैराथन दौड़ में पहुँच गए। तो मैं वहीं दौड़ रहा हूँ, मैं वहीं दौड़ बाँध लिया और कहाँ के कहाँ पहुँच गए। ये जो आया पंक्ति में कि तुझे मुझे आंतरू रे, तो आंतरू कैसे पड़ा, अंतर कैसे बढ़ गया, उसका कारण सबसे पहले समझना है। तो भगवान को कहते हैं कि मैं तो जैसे कुएँ के कुएँ के मेढक जैसा वहीं का वहाँ उधर ही उधर घूमता रहा, आपने अपने ऊर्ध्वारोहण की यात्रा आगे बढ़ाई, आगे बढ़ाई, आगे बढ़ाई और आप एवरेस्ट पे पहुँच गए। मैं यहाँ पर, यहाँ पे तलेटी में बैठा। दोनों साथ में ही शुरू की थी हमने यात्रा, क्यों ऐसा हुआ? तो उसका जवाब है, यह जो मार्ग है वो श्रमण परंपरा का मार्ग है। जैन धर्म का दूसरा नाम है श्रमण धर्म। तो श्रमण धर्म माने श्रमण कौन है? भगवान को हम श्रमण भगवंत कहते हैं ना, क्षमा श्रमण भी कहते हैं, लेकिन श्रमण जो श्रम करता है वो श्रमण है। श्रम करता है अंतर श्रम, बाहर का श्रम नहीं, बाहर का श्रम तो हम भी बहुत करते हैं, लेकिन जो अंतर श्रम करता है वो श्रमण है। श्रम को जिसने मूल्य दिया, श्रम करता ही रहा, करता ही रहा, करता ही रहा और वहाँ तक पहुँच गया। जिन दर्शन में जितने भी भगवान हुए वो कोई अवतार पुरुष नहीं है। यह एक विशेषता भी है जैन दर्शन। ये अवतार पुरुषों की बात नहीं है। तो यहाँ पे जो भगवंत आए हैं वो भगवंत भगवंत बने हैं, आए नहीं हैं, उतरे नहीं हैं कहीं से, वो बने हैं। क्रमिक विकास करते करते मैं बैठा रहा, तुम काम करते रहे, श्रम किया, कौन सा श्रम किया, आगे बढ़ते रहे, कैसे आगे बढ़ते रहे। हमें हमारे अंतिम तीर्थंकर इस चौबीसी के भगवान महावीर स्वामी का नाम था वर्धमान, नित्य वदति इति वर्धमान, जो नित्य बढ़ते रहते हैं, बढ़ता रहता है, अंदर बढ़ता रहता है, जो विकसित होता रहता है उसे वर्धमान कहते हैं। हाँ? तो भगवान ने अपना नाम सार्थक किया, वो नित्य बढ़ते रहे, बढ़ते रहे, बढ़ते रहे और वर्धमान में से महावीर बन गए। मैं वहाँ का वहाँ बैठा रहा। मारी स्थिति केना जेवी थई? मेरी स्थिति झूले जैसी। हमको गुजराती में कविता आती थी बकर ठाकुर की, हिचको। हिचको माने झूला। हाँ?
झूला चलता तो है, ऐसे गति तो है उसमें, चलता आगे जाता है वापस आता है, आगे जाता है वापस आता है, आगे जाता है वापस आता है, लेकिन झूले में गति है, प्रगति नहीं है। हमें लगता है कि झूला चल रहा है, मतलब वहाँ लाइवलीनेस है, जीवंतता लगती है, मूवमेंट्स आती हैं, लेकिन प्रगति नहीं है। आगे बढ़ना असंभव है झूले के लिए, वो अपनी निर्धारित सीमा से आगे नहीं जा सकता। तो हमारा जीवन भी पता नहीं वैसा ही तो नहीं हो गया, जरा सोचिए तो सही। ऐसे स्तवन, ऐसी कविताएँ हमें सोचने पे मजबूर करती हैं कि कहीं हम वो दस सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं, उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं, उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं, उतर रहे हैं, और हम सोच रहे हैं कि हम गिरनार चढ़ जाएँगे तो कैसे होगा? कहीं हम ये भूल हम भी तो नहीं कर रहे। तो ऐसे स्तवन हमें उस भूल को सोचने समझने का मौका भी देते हैं, उसको सुधारने का मौका भी देते हैं। तो ગતિ હતી પણ પુરુષાર્થ ત્યાં પણ છે, આપણો પણ પુરુષાર્થ। पुरुषार्थ आपने भी किया, मैंने भी किया, लेकिन आप बंधन तोड़ने का पुरुषार्थ करते रहे भगवान, और मैं पुरुषार्थ कर बंधन बांधता रहा। आपको समझ में आ गया, मार्ग दिख गया, मार्ग तो शायद मुझे भी दिखा होगा, लेकिन आपने मार्ग पकड़ लिया, आप चलते बने, चलते रहे, चलते रहे, चलते रहे। मुझे शायद पता था, हमने आगे कहा था जानामि धर्मम न च मे प्रवृत्ति, हम में भी एक दुर्योधन बैठा है, हा? हमें नहीं पता है ऐसा नहीं है, भले सब कुछ पता ना हो, लेकिन बड़ा बड़ा तो हमें भी पता है, लेकिन करने की दिक्कत है ना। तो ये दिक्कत यहाँ पे स्वीकृति मिलती है कि साधक मतलब भगवान और मुझमें अंतर कैसे बढ़ गया, भगवान ने क्या किया। गांधी जी के लिए एक बात बहुत अच्छी कही गई है कि गांधी वो मोहनदास में से महात्मा कैसे बने। भाणदेव जी ने बहुत अच्छा लिखा है उनके बारे में, और वो कहते हैं, लिखते हैं कि महात्मा बनने की एक गुरु चाबी यही है। गांधी को जो लगा कि यह करने योग्य है वो कर, करना मतलब किसी भी तरह करना है, वो करते ही गए, करते ही करते ही गए। उनको लगा कि यह छोड़ने योग्य है तो उन्होंने वो तुरंत छोड़ दिया, करने योग्य तुरंत करना शुरू कर दिया। यह फर्क है जो मोहनदास में से महात्मा बना सकता है। हम भी बन सकते हैं, लेकिन अगर इस डेडिकेशन के साथ हम काम करें तो। भगवान ने किया, हमने वो चलने लगे, हम बैठे रहे, या फिर हम भी चलते रहे लेकिन हमारी दिशा अलग रही। तो हम मानो कितना भी चले जाएँ, कितना भी चले जाएँ, लेकिन अगर डायरेक्शन ही बदल गया, वो अगर गलत हो गया, तो फिर हम किस प्रकार से सही दिशा में सही गंतव्य स्थान पर पहुँचेंगे? नहीं पहुँच पाएँगे। तो कुछ ऐसा ही होगा।
ગુજરાતીમાં અમારા કાઠિયાવાડી મિત્રો એમ કે થયું, સૌરાષ્ટ્રના લોકો પણ એમ કે થયું. થયું માને ठीक है, जो हुआ सो हुआ, खैर छोड़ो, पंजाबी जिसे कहते हैं। પડ્યું તો પડ્યું, હવે શું કરવું? પડ્યું એ ખબર પડી એ બહુ મોટી વાત છે. એટલે હવે કેમ ભાંજશે એની મથામણ મારે કરવાની છે। अब उसे दूर कैसे करना, ये अंतर हो गया, ये पता चला, that is a big thing, वो फर्स्ट अचीवमेंट है, पता चलना वो भी बहुत बड़ी बात है, मैंने कहा, रिपीट कर रहा हूं, लेकिन अब उसे कैसे दूर करना है ये सोचना है। पद्म प्रभ जिन तुझ मुझ आंतरू रे, किम भांजे भांगे भगवंत। पद्म प्रभ जिन तुझ मुझ आंतरू, किम भांगे भगवंत। भगवान को ही पूछ रहे हैं, हे भगवान, आपके और मेरे बीच ये जो अंतर आ गया वो कैसे दूर होगा? फिर खुद प्रश्न करते हैं, खुद ही जवाब देते हैं। क्या जवाब देते हैं? कर्म विपाके कारण जोईने रे, कोई कहे मतिमंत। सुमतिनाथ के स्तवन को पढ़कर अभी जो मति आ गई है ना, सही मति, ऐसी मसी मति जिसकी है वो मतिमंत कहते हैं कर्म विपाके कारण जोई है। उसका कारण क्या है? आनंदघन जी महाराज की स्टाइल तो देखो, उनकी विनम्रता तो देखो, वो कहते हैं मैं कह रहा हूं ऐसा नहीं है, मतिमंत लोग ऐसा कहते हैं। मुझ पे भरोसा हो ना हो, मतिमंत लोगों पे, जिन वो जो बुद्धिमान है, जो ज्ञानवान है, उनके उनके ऊपर तो आपको भरोसा होगा ना। तो वो लोग कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? कर्म विपाके कारण જોઈને રે કોઈ કહે મતિમંત। તમે દુઃખનું કારણ, બધા જ દુઃખનું કારણ શું છે? તો કે કર્મ છે. તમે એ સમજી ગયા કે દુઃખનું કારણ કર્મ છે, એટલે તમે એને ઓળખી શક્યા। आपने जान लिया कि दुख का कारण कर्म है, आपने जान लिया, इतना ही नहीं, उसमें से कैसे मुक्त हो उसकी यात्रा आरंभ कर दी। और मैं निमित्त को कारण मानता रहा, आप उपादान को कारण मानते रहे। ये सबसे बड़ी भूल हम सब कर रहे हैं। मुझे मेरी पत्नी की ओर से, माँ की ओर से, मेरे बॉस की ओर से कुछ तकलीफ आएगी तो मैं उनको दोष देने लगूंगा कि मेरा बॉस जो है वो मुझे बड़ी तकलीफ दे रहा है, मेरी बीवी मुझे बड़े बड़ा परेशान कर रही है। अरे भाई, कोई बीवी परेशान नहीं कर रही है, कोई बॉस परेशान नहीं कर रहा है, तेरे कर्म ही जो तूने किया है वही तुझे परेशान कर रहे हैं। अगर ऐसा समझा तो छूटने की शुरुआत है। अगर बीवी, बॉस वगैरह वगैरह को ही मैंने कारण मान लिया तो फिर से नए कर्म, नए कर्म, और यह चक्कर चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, कभी मुक्त ही नहीं हो पाओगे। तो एक सूत्र जैन धर्म ने दे दिया, चंद्रशेखर महाराज साहब ये सूत्र देते थे, भोगवे तेनी भूल।
भोगवे तेनी भूल। जिस जो अभी भुगत रहा है मतलब है कि उसने कभी भूल की है। तो वैसा समझकर अगर हम कर्म को देखेंगे तो उसमें से मुक्त होने की यात्रा शुरू होगी। अदरवाइज़ फिर से नए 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 हम्म? तो आप वो समझ गए, मैंने नहीं समझा। एक प्रवास संपन्न कर्यो એકનું ચાલવાનું જ બાકી છે। एक का, एक की यात्रा खत्म हो गई, संपन्न हुई, खत्म हुई नहीं कह सकते, संपन्न हुई। और मैंने चलना ही शुरू नहीं किया। આપણે બહારની यात्रा तो बहु करी, कहाँ तक गए? समेत शिखर जी जाएँगे, यहाँ जाएँगे, वहाँ जाएँगे, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन कभी हमने सोचा कि अंतर यात्रा भी शुरू करें। आनंदघन जी महाराज हमें अंतर यात्रा के लिए आ, मानो आमंत्रण दे रहे हैं। अरे भैया बाहर बहुत घूम चुके, चलो जरा अंदर अंदर डोक्यों करिए। स्वरूप अंदर अच्छे, जो आत्मा है वो यही बैठा है। अभी क्या हुआ है? आवरण आ गया है, वो ढक चुका है। इसलिए देखिए हमारे कर्म के भी जो प्रकार है ना, ज्ञानावरणीय, दर्शनावरणीय, मोहनीय वगैरह वगैरह, तो आवरणीय ऐसा शब्द आया, कर दर्शन को आवरण करने वाला, ऐसे आवरण आ चुके हैं तो हमारा आत्मा बेचारा ढक चुका है ऐसे कर्मों से। इसलिए महाराज साहब ने एक बहुत ही सिंपल सूत्र दिया, संतों का यही काम है। They are they make dharma very simple, modify करते हैं और सिंप्लीफाई भी करते हैं। मध्यकाल के संतों ने भी यही काम किया, धर्म के बड़े बड़े सिद्धांतों को उन्होंने एकदम सरल तरीके से रख दिया। महाराज साहब ने, गुरु महाराज उपाध्याय भुवन चंद्र जी ने भी एक सूत्र दिया हमें, जीवन, जीव प्लस कर्म इज इक्वल टू संसार। जीव उसके साथ कर्म जुड़े तो संसार खड़ा हो गया, और जीव माइनस कर्म, उसमें से लेस हो गए कर्म, सभी दूर हो गए, मतलब मुक्ति हो गई। तो कर्मों का आवरण दूर करना है तो आगे कर्म की व्यवस्था को भी समझना होगा। अभी जैन परिभाषा के हिसाब से कर्म की जो बातें यहाँ पे की गई हैं, उसकी बात जो है वो आगे की गाथा में आई। हमें यहाँ पहली गाथा में समझ में आया कि भगवान तेरे और मेरे बीच जो अंतर पड़ा है उसका कारण क्या है, तो कि हमारे कर्म है, हम्म? कर्म है। तो अभी वो कर्म की व्यवस्था क्या है, आप जानते हैं, हमारे साथ हर बार जुड़ते हैं तो आपको पता है कि Anand Ganji Maharaj is a very good teacher, वो बहुत अच्छे गुरु हैं। तो एक एक बात को बहुत ही सुंदर तरीके से, बड़े ही नजाकत से और एकदम जैसे कि हम अभी अध्यापक शिक्षक पढ़ाते हैं एक एक मुद्दे से, मुद्दे को जाँच कर, परख कर, उसका, उसकी डेफिनेशन देकर समझा कर आगे बढ़ते हैं। तो अगली गाथा में क्या आया? कर्म के सभी सिद्धांत, कर्म के सभी नाम, मुद्दे, मेन मेन मुद्दे जो हैं कर्म के, कर्म के साथ जुड़े हुए, उनको आगे ले लिया। और दूसरी गाथा कहीं सभी नाम इतने आ, मतलब हमारे लिए ऐसे लगेंगे अरे बाप रे ये सब क्या आ गया। जिनको पता है कर्म ग्रंथ जो पढ़ा हुआ हो या यह शास्त्र जिन्होंने पढ़ा लिखा होगा वो तो जानते हैं, लेकिन हमारे जैसों के लिए तो वो बोले अरे कितने ગુજરાતીમાં એટલા અઘરા શબ્દો છે કે આપણે એમ થાય કે અરે બાપરે આ તો કેમ સમજાશે। પયઈ થી અણુભાગ પ્રદેશ થી રે મૂળ ઉત્તર બહુભેદ ઘાતી અઘાતી હો બંધોદય ઉદીરણા રે सत्ता कर्म विच्छेद। दूसरी गाथा क्या कहा? पयई थी अणुभाग प्रदेश थी मूળ उत्तर बहुभेद घाती अघाती हो बंधोदय उदीर्णारे सत्ता कर्म विच्छेद। कर्म के साथ जितने सब शब्द जुड़े हुए हैं, जितनी बातें जुड़ी हुई हैं, वो सब एक ही गाथा में उन्होंने कह दी। देखो, पयई माने प्रकृति, थी माने स्थिति, अणुभाग माने कर्म का जोर कितना होगा, प्रदेश माने उसका विस्तार कितना होगा। जैसे ही कर्म बंद होता है तो यह चार बातें उसका बंद भी हो जाता है। कर्म बंद माने चार बंद बातों का बंद, प्रकृति बंद, स्थिति बंद, अनुभाग, प्रदेश बंद। આ કર્મની, इस कर्म की એનું જોર કેટલું, કેટલો સમય એ રહેશે, કેવા પ્રકારનું એ પરિણામ આપશે, એ જ્ઞાનાવરણીય બનશે કે મોહનીય બનશે કે દર્શનીય બનશે, દર્શનાવરણીય બનશે, કેવું બનશે? तो प्रकृति क्या होगी, उसकी स्थिति कब तक की होगी, उसकी ताकत कितनी होगी। कुछ कर्म ऐसे हैं जो बहुत ताकतवान होते हैं, कुछ कर्म ऐसे ही हैं आए गए। हाँ, તો એક ક્ષુલ્લક રહેશે કે બહુ સ્થૂળ થશે, બહુ સૂક્ષ્મ થશે, તાકાતવાન થશે, હળવો થશે, કેવો થશે? ये तुरंत जैसे ही कर्म बंद होता है उसके साथ उसका यह गणित लग जाता है। और फिर आगे की बात में क्या कहा? मूल उत्तर बहुभेद। મૂળ તો આઠ ભેદ છે કર્મના, જ્ઞાનાવરણીય, દર્શનાવરણીય वगैरह वगैरह, और उसके पेटा भेद तो और बहुत कुछ है। उत्तर बहुभेद, हाँ, उसके पीछे के जो है पेटा, माने अंदर के जो और प्रकार हैं वो तो और भी है। फिर घाती अघाती, आगे की बात में भी आया था घाती कर्म जो, हाँ, अघाती कर्म किसे कहते हैं आपने पढ़ा भी होगा, और अब तो प्रकाश भाई की बदौलत आप सबके पास वो ग्रंथ भी आ गया है जिसके बारे, जिसमें इन सभी मुद्दों के बारे में बड़े ही विस्तार से समझाया गया है, तो मैं उसकी चर्चा यहाँ पे नहीं करूंगा, मेरा वो, मेरा वो अधिकार क्षेत्र भी नहीं है। घाती अघाती है और कर्म का बंध है, उदय है, ઉદીરણા है, સત્તા में आते हैं और કર્મ का વિચ્છેદ भी होતા है। તો કર્મ સાથે આત્મા જોડાય છે એટલે એની પ્રકૃતિ નક્કી થાય છે, જ્ઞાનનું આવરણ કરશે, વેદના નક્કી થાય છે, સ્થિતિ નક્કી થાય છે, કેટલો વખત ટકશે એ બધું નક્કી થાય, ફળ આપવાની શક્તિ નક્કી થાય, ઘાતી અઘાતી નક્કી થાય, આ બધું જ. એટલે પછી બંધ પણ પડે, ઉદયમાં આવે, ક્યારે કર્મ ઉદયમાં આવશે, કબ ઉદય में आएंगे। फिर उदीरणा, ये शब्द बड़ा ही प्यारा है। जैन साधक यानी माने किसी भी साधक के लिए यह शब्द बड़ा काम का है, सभी काम के हैं, लेकिन यह शब्द तो उदीरणा, हम तप आदि जो क्रियाएं करते हैं वो किस लिए करते हैं? उदीरणा के। अब जिस साधक को जल्दी है कि नहीं नहीं वो कब, कब कर्म उदय में आएंगे, फिर कब मैं, अ, समता पूर्वक उसको, अ, सहूंगा या उसमें से पसार होऊंगा, मुझे तो पहले ही कर्म को बुला लेना है और उसमें से मुक्त हो जाना है। तो हम उपवास वगैरह करेंगे, अब भूख वगैरह आए हमें तो अच्छा भोजन मिले, वैसे हमने कर्म, वैसे कर्मों का उदय, लेकिन हम बुलाते हैं नहीं मैं तप करूंगा और कर्मों की उदीरणा करूंगा। तो वो उदीरणा इसे कहते हैं, आप सब जानते हैं, मुझसे अच्छा जानते हैं। तो वह उदीरणा है। सत्ता कर्म क्या है? सत्ता कर्म को समझने की बात है। सत्ता माने स्टॉक में पड़ेला कर्म। हम सब यहाँ पे ज्यादातर हमारे जैन मित्र हैं, तो हमारा जो बैलेंस है, बैंक बैलेंस, वो जो बैलेंस है, स्टॉक में जो माल पड़ा है गोडाउन में, वो है सत्ता। हाँ, તો છેલ્લે એનો પણ વિચ્છેદ થશે। તો આગળ આવ્યું ભેદ અને પછી છેલ્લે અહીંયા આવ્યું ઉપર ભેદ આવ્યું, નીચે વિચ્છેદ, એનો પ્રાસ પણ મળ્યો। અને જે કહ્યું એ વાત આ પણ છે कि कर्म, कर्म के साथ जुड़ी हुई सभी बातें आई कि बंद होगा तो कैसे होगा वगैरह वगैरह, फिर उसका उदय वगैरह। एक बात रह गई थी कि उसका विच्छेद भी हो सकता है, तो वो भी उन्होंने कर दी। यहाँ पे he has given only the points related to karma, उसकी व्याख्या कर सकते हैं हम और उसमें बहुत डीप जा सकते हैं और कर्म के सिद्धांत, पूरे कर्म ग्रंथ को समझ सकते हैं, लेकिन वो मेरा क्षेत्र नहीं है। સત્તામાં કર્મ પડેલા છે मतलब क्या? व्यवहार उदाहरण से बात वो समझ जाए। પૈસા બેંકમાં પડ્યા છે, એના થકી કામ થાય છે. તો બધા પૈસા ઉપાડી લઈએ ત્યારે ખાતું ખાલી થાય. तो सत्ता में तो कर्म पड़े हैं, अगर वहां से कर्म खाली हुए तब हम कर्म से मुक्त हो सकेंगे। મતલબ મારું ખિસ્સું કાતરી લેશો તેથી મારું બેંક બેલેન્સ પૂરું નહીં થઈ જાય. મારા બેંક બેલેન્સને ખાલી કરવું પડશે. મૂળ કર્મ બેંકનું ખાતું ખાલી કરવાનું છે. ટૂંકમાં સત્તામાંથી કર્મ નીકળી જવા જોઈએ તો અંતરું ભાગે. મૂળ વાત તો આ જ છે કે કેમ અંતરું ભાગે? ભાંગે मतलब दोनों के बीच में जो डिस्टेंस आ गया है वो कैसे दूर होगा? तो ऐसे दूर होगा कि भाई कर्म जो सत्ता में पड़े हैं उसको भी हम धीरे धीरे, जो उदय में आ रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन सत्ता में पड़े हैं उसको भी दूर करते जाएं तो हमारा और भगवान का जो अंतर पड़ गया है वो दूर हो सकता है। तो यहाँ पे मात्र कर्म का सिद्धांत समझाया है। यह गणित भी अगर समझ में आया तो ख्याल आएगा कि कर्म बंद कैसे होता है। व्यक्ति, हमें जो व्यक्ति दुख दे रहे हैं ऐसा लगता है वो उसमें से बाहर निकल जाएंगे, कर्म के सिद्धांत को समझेंगे और कर्म करने की रीत भी हमें आएगी, वो आगे बात आ रही है। तो ये एक प्रश्न हमें उठता है, महाराज को भी उठा था, हम सभी को उठता है, किसी भी जिज्ञासु को उठ सकता है कि अरे आत्मा को ये कर्म लगे कब से? આનો કોઈ જવાબ નથી, सॉरी टू से, लेकिन अध्यात्म जगत की जगत की यह सबसे बड़ी विडंबना या ગુજરાતી में कहिए वर्ण उकेल्यो प्रश्न છે। किसी के पास भी उसका जवाब नहीं है कि पहली बार आत्मा को कर्म कब लगे, कब लगे, उसकी चर्चा यहाँ अपेक्षित भी नहीं है, लेकिन यह सोच सकते हैं हम कि कब लगे, जब भी लगे। अब जवाब नहीं हमारे पास, इसलिए हमने क्या कह दिया, અનાદિકાલ से। અનાદિકાલ ક્યાંથી શરૂ થયું ખબર નથી, એટલે આપણે કહી દીધું કે અનાદિકાલ। लेकिन आनंदघन जी महाराज ने बड़े ही सिंपल उदाहरण से हमें यह बात समझाई है। क्या समझाई है? तीसरे स्तवन में, अरे तीसरी गाथा में यह बात आई। क्या आई? कनको पलवत, कनको पलवत पयड़ी पुरुष तणी रे, जोड़ी अनादि स्वभाव, अन्य संयोगी जिहा लगे आत्मा रे संसारी कहवा। देखिए यह बात बहुत सिंपल, शब्द हमारे लिए अगर नए हो तो हमें बात समझ में ना आए, लेकिन अभी मैं बोलूंगा तो आपको सबको वो लगेगा अरे ये बात तो हमें भी पता है। कनको पलवत पयड़ी पुरुष तणी रे, जोड़ी अनादि स्वभाव, अन्य संजोगी जिहा लगे आत्मा रे संसारी कहवा। आइए अन्य संजोगी की बात तो आगे करते हैं। बहुत ही जाना माना उदाहरण उन्होंने दिया, वो क्या है? जेम कनक माने सुवर्ण, हाँ, પલવત, पर्वत, खड़क, माटी जो भी कहें, જે માટી અને સોનું એકબીજાથી ભિન્ન હોવા છતાં, मिट्टी और सोना वैसे तो अलग है, लेकिन एक दूसरे के साथ ऐसे घुल मिल गए हैं कि मानो एक ही हो। दिखता हमें मिट्टी है, मिट्टी दिखती है, लेकिन मिट्टी नहीं है, मिट्टी भी है और सुवर्ण भी है। हम भी मिट्टी भी है, मिट्टी माने ये शरीर और सुवर्ण माने आत्मा, वो दोनों दिखता तो दिखती मिट्टी है, लेकिन अंदर खोजोगे तो वो सुवर्ण हाथ आएगा। તો એકબીજાથી ભિન્ન હોવા છતાં એકબીજામાં ભળી ગયેલા, લગભગ એક લાગે તેવા, यह मिट्टी और कनक। वैसे ही पयड़ी पुरुष तणी, पयड़ी माने प्रकृति, यह अन्य परंपरा का शब्द है, तो प्रकृति और पुरुष वैसे जुड़े हुए हैं। जैन परंपरा में प्रकृति के लिए शब्द प्रयोग किया गया कर्म। प्रकृति और पुरुष, पुरुष माने आत्मा, प्रकृति और पुरुष दोनों जुड़े हुए हैं। किस प्रकार से जुड़े हुए हैं? जैसे मिट्टी और सोना एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, कर्म और आत्मा भी इसी प्रकार से जुड़े हुए हैं। क्या थी, कब से नहीं पता। जोड़ी का क्या कहा? जोड़ी अनादि स्वभाव। जवाब दे। हाँ, किसी वो सब सभी ऐसे ही कहते हैं कि भाई અનાદિકાલ से है, અનાદિકાલ। હવેની જે પંક્તિઓ છે એ આપણા માટે બહુ અગત્યની છે, બહુ જ મજાની. અન્ય સંજોગી જીહાં લગે આત્મા રે સંસારી કહેવાય. अन्य संजोगी मतलब मतलब किसी और के अन्य के साथ जब तक आत्मा का संयोग है तब तक वो संसारी है। अभी अन्य में आगे तो आया था काया को शरीर, शरीर को आत्मा समझने वाला बहिरात्मा है, तो यहाँ वही बात आगे आई, अन्य संजोगी किसी भी प्रकार की वस्तु व्यक्ति स्थिति के साथ अपने आप को जोड़े हुए है तो वो संयोग, संयोग हुआ, जहां संयोग है वहां संसार है। જ્યાં સુધી અન્યનો સંયોગ છે, જોડાણ છે, કનેક્શન છે, ત્યાં સુધી સંસાર કહેવાશે। परमात्मा मुक्त हो गए और मैं संसार में हूं। क्यों? कारण क्या है? मैं जुड़ा हुआ हूं, જોડાયેલો છું। जब तक जुड़ा हुआ रहूंगा तब तक यह अंतर दूर नहीं होगा। जुड़ा हुआ रहना मतलब अटैचमेंट की यहां बात।
शरीर के साथ हमारा आत्मा, ये दोनों रहते तो हैं, लेकिन शरीर के प्रति जो अटैचमेंट है, वह अटैचमेंट की बात यहाँ पे समझनी है। જેની बात, जो बात आगे भी आई थी, સોનું અને માટી જેમ છૂટા પાડી શકાય તેમ કર્મ અને આત્માને પણ છૂટા પાડી શકાય। जैसे सुवर्ण को और मिट्टी को हम अलग कर सकते हैं, उसी प्रकार से कर्म को और आत्मा को अलग कर सकते हैं। उसके लिए हमें कुछ करना है। वो क्या करना है? सुवर्ण और मिट्टी को अलग करने के लिए एक प्रोसेस होता है, जिसे हम प्रक्रिया कहते हैं हिंदी में। वो प्रक्रिया आवश्यक है। प्रक्रिया नहीं की तो वो मिट्टी ही है। प्रक्रिया के बाद ही हमें सुवर्ण हाथ आएगा। मीन्स यहाँ पे भी प्रक्रिया को महत्व दिया गया। प्रक्रिया अभी तक अटैचमेंट था, अब डिटैच्ड होने की प्रक्रिया शुरू होगी। संजोग श्रावक, ये प्रोसेस क्या है? हमारे यहाँ पोरसी साठ पोरसी श्रावक करते हैं और पोरसी साठ पोरसी के पचखाण भी लेते हैं हमारे आ, कुछ श्राविका बहनें, ज्यादातर बहनें लेती हैं, भाई भी लेते होंगे, लेकिन हमने जो देखा है ज्यादातर बहनें। तो वहां रात्रि पे पोरसी बोली ने सुए छे अपना भाइयों, उसमें श्लोक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? संजोग मूला जीवेण पत्ता दुख परंपरा, संजोग मूला जीवेण पत्ता दुख परंपरा, तमहा संजोग संबंधम सबम तिविहेण वो शिरामे। संजोग मूला जीवेण पत्ता दुख परंपरा, तमहा संजोग संबंधम सब्बम तिविहेण वो शिरामी। એનું એને હું वो शिराऊं। तो दुख की परंपरा का मूल क्या है? संजोग, माने जुड़ना, माने अटैचमेंट। हाँ? संयोग, जोड़ान, जहां जुड़ना है वहां दुख है। एक बड़ी ही मार्मिक कथा याद आती है, आप सब में वो बहुत प्रचलित है, बाबा की लंगोट की कथा। थोड़ी मार, हास्य व्यंग की यह कथा है कि एक बाबा रहते थे अपने आश्रम में, एक ही लंगोट पहनते थे और कुछ नहीं, और कुछ है ही नहीं उनके पास। अभी भक्त को बहुत शौक होता है अपने मतलब जो आराध्य हैं, गुरु वगैरह वगैरह जिसे मानता है, उसको कुछ दिलाने का। तो बोले अरे बाबा आप एक, एक लंगोट ही पहन के रखते हो, एक काम करो मैं आपके लिए बहुत सुंदर एक धोती लेके आता हूँ, ऐसे लंगोट में आप अच्छे नहीं लगते। बोले नहीं नहीं हमें तो साधु हैं, हमें तो यही बराबर है। बोले नहीं नहीं। अभी बहुत बार बोला तो बोला कि चलो ठीक है, अभी हम लंगोट अरे धोती लेके आओ पहनेंगे। कभी कभार उसको खुश करने के लिए पहनते हैं, बाकी रख देते हैं। तो एक चूहा आया और चूहे ने लंगोट काट, अरे वो धोती काट दी।
तो बाबा ने बोला, अरे ये तो धोती काट दी उस चूहे ने। भक्त बोलता है, कोई बात नहीं, एक काम करते हैं, बिल्ली लाते हैं तो बिल्ली होगी ना तो चूहे आएँगे ही नहीं। बोले, ठीक है, चलो। तो बिल्ली लाए। अभी बिल्ली को खिलाना पिलाना क्या है? अरे दूध पिलाना है तो गाय रखनी पड़ेगी। तो गाय लेके आए। फिर गाय की व्यवस्था के लिए एक आदमी रखा। अरे बाबा समझ गए, अरे बाप रे, ये तो लंगोट एक धोती में से अगर उसके साथ मेरा जुड़ाव हुआ तो कहाँ की कहाँ बात पहुँच गई। ये बात तो केवल समझने के लिए है, लेकिन हम अगर अपने आप के साथ जुड़ी हुई वस्तुओं को यहाँ रख के देखेंगे, एक के साथ दूसरा, दूसरे के साथ तीसरा, तीसरे के साथ चौथा, ये कनेक्शन कहाँ का कहाँ हमें ले जाएगा। तो प्रश्न होगा हम सभी को कि अरे बाप रे, ये आनंदघन जी के स्तवन समझ तो रहे हैं, लेकिन रहना तो इस संसार में है, तो कैसे रहे? तो इसका जवाब हमें मिलता है जय वीराय सूत्र में से। बहुत ही बेहतरीन तेरह प्रार्थनाएँ जय वीराय सूत्र में कही गई है। जय वीराय जगगुरु हो मम तुह पब्भावो भैवम भव्य निव्यो मगाणुसारिया इठफल सिद्धि लोग विरुद्ध चाओ गुरुजन पुआ परत्थ करणम च सुवगुरु जोगो तव्वयण सेवना अभव मखंडा वारी जय जैवी नियाण बंधन विहराय तुहे तवि ममोज सेवा भवे भवे तुम चरणाणम दुख खो कम्म खो समाहि मरणम च बोहिला भुव संपज्जहु म एयम तुहना पणाम कणिरणम सर्व मंगल मांगल्यम सर्व कल्याण कारणम प्रधानम सर्व धर्माणाम जैनम जयति शासनम। उसके बारे में कभी अलग से बात करेंगे, लेकिन यहाँ एक प्रार्थना बहुत ही यहाँ जो जुड़ी हुई है इस बात के साथ उसी की बात करते हैं। उसमें कहा, जय वीराय जगगुरु हो मम तुह पभावो भैवम भव निव्यो। पहले ही ये बात कह दी कि भगवान मुझे भव निर्वेद प्राप्त हो। रहना संसार में ही है, लेकिन संसार में कैसे रहूँ? हाँ? भव निर्वेद। भव निर्वेद माने उदासीनता। हाँ? उदासीनता माने डिटैचमेंट। डिटैचमेंट माने अनासक्ति। भगवान श्री कृष्ण की अनासक्ति योग की बात यहाँ आएगी। गांधी जी ने भी अनासक्ति योग के बारे में लिखा और कृष्ण ने अनासक्ति की बात, जल का मतलब रहने की बात अपने अर्जुन को सिखाई। मतलब कर्म करना है, फल की आशा नहीं रखनी है, वो बात कही है, उसका अर्थ क्या करेंगे हम? हम बोलेंगे अरे इतने कर्म करते रहे, फल की आशा क्यों ना रखें? हा? नहीं रखना है। करते जा, करते जा, नेकी कर दरिया में डाल, नेकी कर दरिया में डाल, दरिया में जाएगी नहीं तो घबरा मत। <laughs> वो कृष्ण ने कहा नहीं है, लेकिन उसके एक परम प्रिय एक भक्त के तौर पे मैं कह रहा हूँ तो कृष्ण अगर आके आके बोलते कि वो कहीं दरिया में नहीं जाएगा, तुझे तुझे ऐसे सोचना है। कर्म जो भी करते हैं वो कोई निष्फल नहीं जाता है, लेकिन अगर हमने उसके फल का सोच लिया, जैन धर्म में तो નિયાણું બાંધવાની તો મને ભયંકર મનાઈ છે, નિયાણું બાંધવાનું જ નહીં. આ કર્મ કર્યું તો મને આવું ફળ મળે એવું જૈન ધર્મ ના પાડે છે ભાઈ. આપણે જો જૈન કેવડાવતા હોઈએ પોતાની જાતને તો આપણે આ તો સમજી લેવું પડે. तो जल कमलवत रहने की बात कहती है, अनासक्ति योग की बात आती है, तो कैसे कैसे लोग हुए हैं हमारे यहाँ, आपके हमारे जैसे ही संसार में रहने वाले लोग। मैं यहाँ साधुओं की बात नहीं कर रहा, राजा जनक की बात मुझे करनी है, जो विदेही कहलाते थे, राजा थे। हमारे यहाँ राजर्षि ऐसा शब्द है, देवर्षि वगैरह तो है, लेकिन राजर्षि है। राजर्षि माने राजा है फिर भी ऋषि है। हमारे भरत चक्रवर्ती वगैरह चक्रवर्ती थे, फिर भी वहां से कहां के कहां पहुंच गए। मतलब ये नहीं है कि બાબા બની જાઓ અને લંગોટ પહેરીને ફર્યા કરો અને બધું બધું છોડી દો। अरे जब तलक जहां है वहां एसी रूम में बैठे हैं तो कोई बात नहीं है, એસી તમને ચોંટી ગઈ તો તકલીફ થાય, ઘરેણા પહેર્યા કઈ વાંધો નહીં, પણ ઘરેણું તમને ચોંટી એની આસક્તિ થઈ ગઈ તો વાંધો છે. કર્મ પ્રતાપે જે આવે છે, ભગવાનને પણ સુખ ભોગવવા પડ્યા છે, પણ ભોગવતી વખતે ભગવાન એમાં રહ્યા નથી, નિર્લેપ રહ્યા છે, हाँ, निर्लेप રહ્યા છે. तो जैसे कादव में रहते हुए भी कमल उससे એનાથી અધ્ધર રહે છે, वो उससे निर्लेप रहता है, वैसे ही हमें ऐसे हो ही नहीं जाएगा बातें करने से। We have to practice this, practice this, practice this. हाँ, तो राजा जनक की बात मुझे कहनी है, हमारे पास समय भी है। तो जनक राजा को राजर्षि कहा जाता था। तो एक साधु भगवंत को बड़ा गुस्सा आ गया। उनको साधु कैसे कहें वो तो अलग बात है, उसकी <laughs> चर्चा यहाँ अपेक्षित भी नहीं है। लेकिन उनको लगा कि अरे हम सब छोड़ छाड़ के बैठे हैं यहाँ तपस्या करते हैं, हमको साधु कहते हैं, हमको ऋषि कहते हैं, और ये राजा जो नृत्य देखता है, गाने गा सुनता है, खाता पीता मौज करता है, इतनी रानियां हैं, और उसको लोग ऋषि कहते हैं, ऐसा तो कैसे चलेगा। वो चले गए राजा के दरबार में और उन्होंने फरियाद की राजा के सामने। सबके सब लोग दरबार में बैठे थे और उन्होंने बताया कि अरे जनक राजा, आप तो कैसे राजा हैं, अपने आप को ऋषि कहलाते हैं। बोले मैं नहीं कहलाता, लोग कहते हो तो भले कहें, ना कहते हो भले ना कहें, नहीं नहीं ये सही बात है ही नहीं, आप तो अपने आप को ऋषि कहते हैं, कैसे हैं आप ऋषि, सिद्ध करिए। तो जनक महाराज देखिए किस प्रकार से काम लेते हैं। लगा कि इस बा, बाबा के साथ तो थोड़ा अलग किस्म से काम लेना होगा। तो उन्होंने कहा इस बाबा को बंदी बना लो। अरे वो तो और गुस्सा हो गए, साधु को बंदी बना रहा है, तू कितने पाप में पड़ रहा है, तू ऋषि कैसे हो सकता है? बोले अभी ये बहुत बोल रहे हैं, ऐसा काम करो कल इनको मृत्यु दंड दे दो। अरे ब्रह्म हत्या का पाप लगेगा, पापी है तू, ऋषि कैसे कहे तुझे? बोले नहीं अभी कुछ हो नहीं हो सकता, आपने मुझे, मुझे मेरे साथ उद्दंडता की है, आपको कल मृत्यु दंड। अभी मृत्यु की बात आई तो वो थोड़ा ઢીલા हो ગયા. આપણે કે જરાક બિચારો નરમ પડ્યો અને શું કીધું, બાપા મારા ભૂલ થઈ ગઈ, હવે માફ કરો, કંઈક કંઈક રસ્તો કરો। तो क्या अभी एक बात है, उन्होंने क्या कहा था कि आप तो ये नृत्य देखते रहते हैं, आप तो ऐसे संगीत में समारोह सुनते रहते हैं, तो आपको ऋषि कैसे कहा जा सकता है? बोले अभी कल तुम्हें नृत्य देखना है, संगीत को सुनना है, नृत्यांगनाओं के रूप को देखना है, और आपके हाथ में तेल से भरा हुआ, एकदम भरा हुआ कटोरा दिया जाएगा और पीछे एक सिपाही चलता रहेगा, अगर एक भी बूंद गिरी तो तुरंत वो आपका सिरच्छेद कर देगा। अभी एक रास्ता मिला ना बचने का, तो बोले अरे ठीक है कोई बात नहीं, जो भी हो मुझे ये मंजूर है। दूसरा दिन हुआ, शुरुआत हुई, सुबह हुई और सभा भरी गई, नृत्यांगनाएं आई, एक से अधिक, एक से एक सुंदर नृत्य करने लगी, संगीत बजने लगा, आहा हा, सब वातावरण जम गया है। और उनको बोला कि ये पूरा राउंड लगाना है तुमको, उनके घूम, उनके, यानी उन, उनके इर्द गिर्द। उन्होंने कैसे कर ગુજરાતી માંડ માંડ એમણે રાઉન્ડ પૂરો કર્યો બિચારાએ। અને પછી રાજાએ એમને પૂછ્યું, क्या पूछा, मजा आया ना? अरे कैसा मजे का संगीत बज रहा था, कैसी सुंदर अप्सराएं जैसी नृत्यांगनाएं नृत्य कर रही थी, बड़ा मजा आया होगा तुम्हें। तो बोलते અરે શું કપાળ મજા આવે, આ તમારું તેલનું ટીપું ના પડી જાય એની ચિંતામાં હું આ નૃત્ય જોઉં કે આને વાટકાને સંભાળું? मैं नृत्य देखूं कि ये इस कटोरी को संभालूं जिसमें से अगर एक बूंद गिरी तो आप मेरा सिर छेद कर देने देंगे। तो जनक राजा कहते हैं मेरे भाई मेरी स्थिति भी आपके जैसी है, मैं अपने आप को संभालूं या यह नृत्य देख। आपको लगता है कि मैं नृत्य देख रहा हूं, मैं कैसे नृत्य देख सकता हूं? मैं तो अपने आप को संभालने में इतना पड़ा हूं कि नृत्य कहाँ चल रहा है, खाना कहाँ यहाँ आ रहा है, क्या हो रहा है वो भी मुझे नहीं। मतलब सब में होकर भी निर्लेप होकर मैं इतनी प्रतिपल जागरूकता है मुझ में रहनी है एक साधक के लिए कि कुछ भी आगे का जो बाहरी है वो उसे लिप्त ना हो जाए। तो यह एक जागृत साधक है। तो इसके लिए हमारे यहाँ देह ने देह को फेंक नहीं देना है, साधना के लिए उसी को काम में लेना है। તો જો કોરા કષ્ટ દેવાવાળા જે પોતાની જાતને છે એ લોકો દેહને ફેંકી દે, જ્યારે આપણે ત્યાં એક સરસ પંક્તિ, એક બહોત अच्छी પંક્તિ કહી ગઈ, સમ્યક દ્રષ્ટિ જીવડો કરે કુટુંબ પ્રતિપાલ, રાચે પણ માચે નહીં, જેમ ધાવા ધાવ ખિલાવત બા. સમ્યક દ્રષ્ટિ જીવડો કેવો હોય? કરે કુટુંબ અરે કુટુંબનું પ્રતિપાલન કરે છે, બધી જવાબદારી તમારા મારા જેમ નિભાવે છે, રાચે પણ માચે નહીં. That we have to do. રાચે પણ ઇન્વોલ્વમેન્ટ નહીં. इन्वॉल्वमेंट ही कर्म बंध का कारण है। इन्वॉल्व हुए तो कर्म बंध हुए। वैसे करते रहे, धीरे धीरे इन्वॉल्वमेंट को कम करना है। तो जिम धाव खिलावत बाल, हाँ, राजा की बेटे को, राजकुमार को धाव माता बड़े अच्छे प्यार से लालन पालन ये वो सब करती है, लेकिन उसका चित्त कहाँ है? अपने बच्चे के अंदर। हाँ? जैसे ही मौका मिला सब राजपाट ये सुख वैभव सब छोड़कर उसका चित्त तो अपने बच्चे में वहां दौड़ जाए। બધું જ કરે પણ સાચા અર્થમાં કરવા ખાતર કરે. કરવા ખાતર કરવું એટલે બસ કરી અને છૂટી જવું, કરી અને છૂટી જવું. જે કર્તવ્ય આવે છે કરવું, પણ એમાં ક્યાંય લીપાવવું નહીં, એનું નામ જ સાધના છે. આ આ જ સાધના છે. तो आनंदघन जी का एक बहुत ही मजेदार पद है। मनाजी तू तो जिन चरणे चितलाय, मनाजी तू तो जिन चरणे चितलाय, उदर भरण के कारण रे गौआ वन में जाए। गाय जो है पेट भरने के लिए जाती है वन में, इधर उधर घूमती है, लेकिन उसका चित्त जो है એ તો વાછરડામાં એનો પણિહારીઓ છે, પાણી ભરવા જાય છે, વાતો કરે છે આમ તેમ, પણ એનું ચિત્તડું ગાગરિયામાં. મનાજી તું તો જીન ચરણે ચિત્તલા, सब कर, लेकिन अपने चित्त को जिन चरण में समर्पित कर दे, माने स्थिर हो जा। जिन चरणे अपने आप के चरण। તો મૂળે સંયોગ થી છૂટવાની વાત છે. तो ये जो સંયોગ होता है, સંયોગ તોડવાના પુરુષાર્થમાં લાગ્યો તે સાધુ, નહીતર સંસાર. तो किसे कहा? हाँ? संसारी कौन है? जहां तक संयोग है वहां तक संसार है। जो उसे तोड़ने में लग गया वो साधु, और जो तोड़ने उसी में राच रहा है, उसी में रमण कर रहा है, वो संसारी। अभी हमें we have to decide what we have to do, हमें क्या करना। वो, वो उत्तम साधु कहते नहीं है, हमने आगे के स्तवन में कहा है। आगे की पंक्तियां क्या कहते हैं? તો આગળની પંક્તિઓ તો બ્રહ્મ વાક્ય છે જાણે. કારણ યોગે હો બાંધે બંધને રે, કારણ મુગતિ મુકાય, આશ્રવ સંવર નામ अनुक्रमे रे, हेय उपादेय सुना। कारण जोगे हो बांधे बंधन। कारण से ही बंधन है, कारण से ही मुक्ति है। तो કારણ યોગે હો બાંધે બંધન। કયા કારણથી કર્મ બંધ થાય છે? શોધો. કયા કારણથી કર્મ ક્ષય થાય છે? શોધો. तो जवाब क्या मिलेगा? किस किस कारण से कर्म बंद होते हैं? अभी कर्म की ही सब माया जाल है, तो let us think कि ये कर्म बंद होते कैसे हैं और कैसे छूटते हैं, ये सब सोचना है ना। Is a very good teacher, so he will teach us कि भाई कर्म बंद होते कैसे हैं, तो कैसे होते हैं? તો જવાબ મળશે આશ્રવ સંવર. જે કારણ સાધન વસ્તુ થકી કર્મ બંધ થાય, જે કારણથી કર્મ બંધ થાય એ કારણ તેનાથી બચો. જેના થકી કર્મ બંધ અટકે છે તેને અપનાવો. તો કર્મ બંધ कलिकाल सर्वज्ञ हेमचंद्राचार्य जी महाराज क्या कहते हैं, बहुत ही सुन, हाँ, उन्होंने વીતરાગ स्तोत्र में कह दिया बहुत बड़ी बात, जो जैन धर्म के सार जैसी बात। क्या कहा? आश्रवः सर्वथा हेय उपादेयश्च संवरः। आश्रवः सर्वथा हेय हेयः उपादेयश्च संवरः इतियम आर्हुति મુષ્ટિ રણ્યદશ્યા પ્રપંચનમ. આશ્રવ હેય છે ને સંવર ઉપાદેય છે. જીનવાણીનો સાર આટલો જ છે, બાકી બધો એનો વિસ્તાર. જીનવાણી કા યહ, આને આને મુષ્ટિ સિદ્ધાંત કે છે. આમ આટલામાં મુઠ્ઠીમાં કહી દીધું, ગાગરમાં સાગર સમાવીને કહી દીધું. यही बात है, मूળ સમજવા છે. आश्रव अगर किसी के लिए नया शब्द है तो क्या है, संवर क्या है? आश्रव माने झरना, हाँ, जरवू। बारिश के दिनों में पानी बाहर, बारिश हो रही है लेकिन ભીંત में से पानी अंदर आएगा, થોડા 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 તરે. આપણે જેને ગુજરાતીમાં ઝરવું કહીએ છીએ, ભીંત પણ ઝરે, છત ઝરે, તો પાણી ઝરીને ઘરમાં આવે તેમ જેનાથી કર્મ બંધાય તે આશ્રવ. સંવર માને ટુ સ્ટોપ, કર્મ બંધ કે દરવાજે બંધ કર દેના, that is સંવર. ત્રણ શબ્દો છે, એક છે જ્ઞેય એટલે કે જાણવા યોગ્ય, दूसरा शब्द है हेय माने छोड़ने योग्य, और तीसरा शब्द है उपादेय माने आचरने योग्य, आदरवा योग्य, करने योग्य ना। तो ज्ञेय की तो बात नहीं है यहाँ पे, हेय और उपादेय दोनों शब्द किए गए अनुक्रमे, क्या हेय है और क्या उपादेय है। तो आश्रव जो है वो हेय है और संवर जो है वो उपादेय है। तो क्या करना है, क्या नहीं करना है, डूज एंड डोंट्स, क्या करना है क्या नहीं करना है, यह बता दिया। कर्म बंधना कारणों છે તેનાથી બચો મારા ભાઈ। कर्म बंध के जो जो कारण हैं उनसे बचो और उनके लिए क्या करो, संवर करो। संवर माने विधि निषेध, व्रत, नियम वगैरह वगैरह जो है वो आश्रव को रोकने वाले हैं, रोकने के लिए हैं। તો કાઢવા માટે બેસી જાઓ, કાઢવા માટે તો પછી બેસીશું, પણ પહેલા બંધ તો કરો। निर्जरा की बात तो आगे आएगी, यहाँ पे आश्रव और संवर की बात ही है, तो निर्जरा की बात तो हम आगे के स्तवन में आएगी तब करेंगे, लेकिन पहला आव बंद करो। आव बंद करो मतलब एक तालाब में नदी नाले में से पानी आ रहा है, वहां से वहां से वहां से आ रहा है, छोटे छोटे झरनों में से आ रहा है, अरे उसको तो पहले बंद करो। आश्रव जो आ रहे हैं यहाँ से वहां से घुस रहे हैं, कर्म के स्टॉक को बढ़ा रहे हैं, उसको पहले बंद करो। उसके लिए क्या करना है, गुप्ती करो, संवर करो। तला तालाब में पानी आ रहा है नदी में से, वो पहले दरवाजों को बंद करो, फिर पानी अपने आप धीरे धीरे कम होता जाएगा। બાષ્પીભવન થયા કરશે, ધીરે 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 કર, પછી સંવર કરો એટલે સ્ટોપ કરી નાખો, આવવાનું બંધ કરો અને હવે દરવાજા બંધ એટલે થાય, આવે એવું કાંઈ નહીં. અને હવે ધીરે ધીરે પછી એમાંથી ખૂટાડવાનું કામ કરવાનું છે. આશ્રવથી બચો અને સંવરમાં રહો, બે એક જ વાત છે. आश्रव से बचना है और संवर में रहना है। मतलब this is the thumb rule of Jainism, this is the thumb rule. What the sadhak has to do, this is हाँ, the thumb rule he has to do. આટલું જાણે કરવાનું છે ભાઈ, આશ્રવ છોડવાનું છે, સંવર કરવાનું. साधु पूर्ण समय के लिए आश्रव और संवर की साधना करते हैं। श्रावक जो है वो सामायिक आदि क्रिया में वो करते हैं। આશ્રવ રોકવા માટે વિરતિ જોઈએ. સ્થાનકવાસી મિત્રો જે જે અહીંયા હશે એ લોકોને તો ખબર છે, એ લોકો તો સામાયિક કરે ને તો એ લોકો પૂછે સામાયિક થયું એના બદલે એમ પૂછે કેટલો સંવર થયો, कितना संवर हुआ। सामायिक संवर की एक तपश्चर्या है, संवर, संवर के लिए है, बचने के लिए, स्टॉप होने के लिए। मुपति के बोल हम बोलते हैं ना, हास्य रति अरति सम्यक मूल निर्मल दृष्टि जीव जोई जैणा करूं, हास्य रति अरति भय शोक दुर्घंचा परिहरूं, कृष्ण लेश्या नील लेश्या कपोत लेश्या परिहरूं, फलाणु फलाणु आदरूं आ छोड़ू आप आ लूं। तो जो छोड़ने योग्य है उसे छोड़ना है, करने योग्य है उसे करना है, इतना समझ लेना है। જુદા જુદા નામે પણ વાત એક જ આવી, રોગ આશ્રવ છે અને દવા સંવર છે મારા ભાઈ। तो अंतिम पंक्तियों की ओर बढ़ते हैं। पांचवी गाथा में क्या कहा, युंजन करणे हो अंतर तुझे पड़्यो रे। कैसे अंतर पड़ा? वापस से वही बात तो है कि भगवान भगवान बन गए, हम हम रह गए। युंजन कारणे हो अंतर तुझे पड़्यो, गुण गुण करणे करी भंग।
ગ્રંથ ઉગતે કરી પંડિત જન કહ્યો રે અંતર ભંગ સુઅંગ। આશ્રવ કેમ થાય છે? कैसे होता है आश्रव? युंजन, युंजन माने योग, मन वचन काया की प्रवृत्ति, योग माने एक्टिविटी, प्रक्रिया जो है, मनोयोग, वचन योग वगैरह वगैरह। तो अंतर का जो कारण है वो है प्रवृत्ति, क्योंकि प्रवृत्ति के पीछे इच्छा है और इच्छा है तब तक दुख है, और दुख है हाँ तो कर्म है तो दुख है। દુઃખનું કારણ છે આ આ આખી પ્રોસીજર છે, આખી પ્રક્રિયા છે। तो प्रवृत्ति में से मुक्त होना है, निवृत्त होना है। साधु निवृत्त होता है। निवृत्त माने वो खाता पीता वो नहीं करता है, नहीं, मन से निवृत्ति की बात है। इसलिए हमारे यहाँ क्षेत्र संन्यास ऐसा शब्द है। क्षेत्र संन्यास, इस अब मैंने ये क्षेत्र छोड़ दिया है तो ये क्षेत्र संन्यास है। इसलिए યુંજન કરણ થી, પ્રવૃત્તિ થી તારું મારું અંતરું પડ્યું, આ અંતરાને ગુણકરણ થકી ભંગ કરી શકાય છે। માને ગુણકરણ સ્વસ્વરૂપ કે ગુણો કે પ્રાગટ્ય, એના માટેની મથામણ, આ બધું શાસ્ત્રોમાં લખ્યું છે। કર્મ ગ્રંથ हमने हमने पढ़ लिया, लेकिन अंतर कब दूर होगा? ऐसे ही कर्म ग्रंथ पढ़ लेने से तो अंतर दूर नहीं होगा। તો કરવાનું જે કહ્યું છે તે કરીએ, એનું નામ સુઅંગ। सुअंग क्या कौन सा है? जो करने योग्य कहा गया है उसे अगर हम करते हैं तो ही हम यह अंतर दूर कर सकते हैं। હકીકતમાં તો સંવર જીવનમાં આવે તો કામ થાય. કારણ અત્યાર સુધી ભગવાન તે કર્મ તોડ્યા, મેં કર્મ જોડ્યા. હા, મેં આશ્રવનો રસ્તો લીધો, તે સંવરનો લીધો. હું બધામાં બંધાતો ગયો, હું છૂટતો ગયો, આપણું અંતર વધતું ગયું. યુંજન કરણથી થયું એવું કે જે મારું નથી એનાથી હું જોડાતો ગયો, અને મારું નથી એટલે જે પર છે એનાથી હું જોડાતો ગયો અને આત્માથી દૂર થતો ગયો. દિશા બદલી ગઈ, ચાલવાનું ઘણું થઈ ગયું, એટલે અંતર વધતું ગયું, વધતું ગયું. મારી એક્ટિવિટી, મારી ધમાલ, મારું જે બધું છે એ ક્રિયાના કારણે બંધાતું ગયો, બંધાતું ગયો. તો અબ ક્યા કરના? ગુપ્તિ કરના હૈ, સમિતિ में रहना है. તો આ અંતર ભાંગવાનો ઉપાય છે, કરવા માંડીશ તો થશે. ગુણ કરણે કરી ભંગ मैं कर सकता हूं. ग्रंथ उक्ते करी पंडित जन, अरे पंडितों ने भी ग्रंथों की बातों को ही हमें इस प्रकार से समझाया है, अंतर भंग सुअंग। तो कवि की स्टाइल देखो, क्या कहा है? આગળ કર્મની માયાજાળ કઈ, પછી એમ કીધું કે અટવાઈ જઈએ, એમ થાય, હાય હાય હવે કેમ કરીશું? તો છેલ્લી જે પંક્તિઓ છે એમાં આશાવાદ આવે.
છેલ્લી ગાથા એમાં કેમ કે અરે બાપરે, આટલા બધા કર્મો, આવી માયાજાળ, આમાં આપણે ફસાઈ જઈશું, આપણે તો ફસાયેલા જ છીએ, તો હવે કેવી રીતે બચીશું એના બધું કહી તો દીધું, પણ બહુ અઘરું છે એવું આપણને લાગ્યું. ત્યારે છેલ્લે આપણને આશ્વસ્ત કરે છે. શું કહે છે? તુજે મુજ અંતર ભાંજસે રે, વાજસે મંગલ તૂર, જીવ સરોવર અતિશય વાદસે રે, આનંદ ઘન રસપૂર. આહા, તુજે મુજ અંતર ભાંજસે રે, આટલું અઘરું છે, इतना कठिन है, लेकिन करेंगे तो होगा। હાથમાં લઈએ, કામ કરીએ તો થાય. તો કિમ ભાંગે, आगे आया था ना, પદ્મપ્રભજિન તુજે મુજ આંતરું રે, કિમ ભાંજે ભગવાન, क्वेश्चन मार्क था, there was question mark. और यहाँ पे जो है वो क्या है, तुझे मुझे अंतर भांज शेरे। तो किम भांगे, वहां पे प्रश्न है, और भांज शेरे उसमें इस शब्द में श्रद्धा है। वहां प्रश्न था कैसे दूर होगा अंतर, यहाँ पे अरे होगा, होगा, आशा है, શ્રદ્ધા है। આગળના શબ્દમાં તો કેવા કેવા, કેવો મજાનો શબ્દ આવે, વાજસે મંગલ તુર. આહા, મંગલ તું મંગલ સંગીત બજેગા. તો બે જણનું મિલન થાય ત્યારે મંગળ ધ્વનિ વગાડીએ આપણે. पति पत्नी मिलने वाले हो, ऐसी शादी में हम सहनाई बजाते हैं, मंगल ध्वनि बजाते हैं। लग्न और शादी और अलग अलग जो मंगल क्रियाएं हम मानते हैं उसमें हम मंगल ध्वनि बजाते हैं। यहाँ वाजशे मंगल तूर, वो शब्द मार्मिक शब्द, पकड़ जो शब्द ने एक एक हम बजाने वाले हैं, ऐसा नहीं है हम बजाएंगे तब हम बजाएंगे, नहीं, बजेंगे, बजेंगे माने अपने आप बजेंगे। सोचिए, પોતાની મેળે વાગશે. પોતાની મેળે ક્યારે વાગે? आपको याद आएगा जब भगवान का केवल ज्ञान होता है, भगवान को केवल ज्ञान होता है, तब दुंदुभी ध्वनि देव बजाते हैं, भगवान नहीं बजाते, वो ध्वनि मंगल ध्वनि अपने आप बजना शुरू हो जाता है। तो मेरी भी वैसी स्थिति आएगी। I will also reach on that stage. This is the faith. यह जो है वो आशा है कि मैं भी, हम होंगे कामयाब। हमने कहा था ना, यहाँ पे भी वो बल है। यहाँ એ આ એવો પ્રસંગ હશે જ્યારે મારે વાજા વગાડવા નહીં પડે, કુદરત વાજા વગાડે. તમે જુઓ તો ખરા, હા, કારણ એના પંથે ચાલીને પથિક સ્વધામે પહોંચ્યો ને. मेरे गुरु महाराज भुवन चंद्र जी महाराज साहब ने भगवान महावीर के पंच कल्याणकों के पर गीत लिखे हैं। उसमें भगवान महावीर के निर्वाण कल्याणक का गीत लिखा है। उसमें लिखते हैं, हतो चिरंतन काड़ प्रवासी, चिरंतन काड़ प्रवासी, हतो चिरंतन काड़ प्रवासी, आज सनातन धाम निवासी, आज सनातन धाम निवासी, सनातन धाम में पहुँच चुका है। यात्रा થઈ નિશેષ પહોંચ્યો પથિક स्वदेश। वही तो स्वदेश है। हाँ? पहुंचो पथिक स्वदेश, यात्रा થઈ निशेष, महावीर की हुई हमारी भी होगी। आनंदघन जी महाराज कहते हैं अरे हमारी भी होगी, ये महावीर महाવીર નો કઈ ઇજારો નથી, આપણે પણ કરી શકીએ। If one can do then anyone can do, we will do that. लेकिन उसके लिए क्या करना होगा? આ દિવસ મારે પણ આવશે, क्योंकि जहाँ चाह है वहाँ राह है। जहाँ चाह है, अगर हमने ठान लिया कि we will do this, then we will do this. हाँ? Every long journey start with a small step. हाँ? बड़े से बड़ी यात्रा जो है वो एक सिंगल स्मॉल स्टेप से ही शुरू होती है। शुरू तो करो। અત્યાર સુધી કર્મના કાદવથી ભરેલું હતું। जो पंक्तियाँ हैं वो तो देखिए आप, आहा क्या कहते हैं कि अब तलक મને એક વાત યાદ આવે છે કે એમ કહેવાય કે ભગવાન જ્યારે કેવળ જ્ઞાન થઈ જાય ત્યારે એમાં રાગ ન હોય, દ્વેષ ન હોય, કામ ન હોય, ક્રોધ ન હોય, મોહ ન હોય, લોભ ન હોય, કાંઈ જ ન હોય, બધું દૂર કર્યું એટલે તો કેવળ જ્ઞાન। तो खाली मैंने समण सुत्तम में पढ़ा था कि अरे ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, तो भगवान क्या है? खाली कोई खाली नहीं, भरे हुए। किससे भरे हुए? प्रेम से, मैत्री से, करुणा से, दया से, आहा, और जितने भी गुण हैं उन सभी से भगवान भरे हुए हैं। तो जो कादव था वो दूर हो चुका और अंदर से निर्मल जल फूटा है और वो दोष सब साफ हो चुके हैं और गुण निधि जो है वो छलक रहा है। तो છેલ્લે आशावाद છે। इस स्तवन को सब जब हम देखते हैं तो अर्जुन भी हमें याद आता रहता है, अर्जुन का विषाद योग भी हमें आता है याद कि अरे भगवान मैं क्या करूँ, मेरे सामने ये है, वो है, वो है, how I will do this, how I will do this, किम भांजे भगवंत, वहाँ अर्जुन का विषाद योग है। प्रश्न है, हाँ? श्रीमद जी ने भी कहा है પગ મૂકો ત્યાં પાપ છે। અરે કેટલું આ અઘરું છે, જે કર્મથી બંધાયા છે એ કર્મનો, लेकिन वहाँ पे रास्ता है, जिस कर्म ने बांधा है उसी कर्म को हाथ में लेकर काम लेना है। जो कुशल नाविक है वो अगर तूफान भी आया ना तो बदले हुए हवा को, हवा की दिशा को, अपने अपने नाव को इस प्रकार से वो टर्न दे देगा कि उसमें भी वो अपना काम कर लेगा। We have to do this. हाँ, कर्म करो लेकिन વિકર્મ કરો, કર્મનું ઝેર નીકળી જાય, કર્મ કરો, હળવા થઈને કરો, હળવા થઈને કરો એટલે વિધાઉટ ઇન્વોલ્વમેન્ટ કરો, બધું જ કરીએ પણ ઇન્વોલ્વમેન્ટ ન હોય. એટલે.
એટલે ચિકાસ જે છે એ ઇન્વોલ્વમેન્ટથી છે. આ ચિકાસ નહીં હોય તો કશું ચોંટશે નહીં. પાણીથી ચોંટે ગુંદર, પાણીથી ચોંટે કોઈ દિવસ? ગુંદરથી ચોંટે. આપણી જાતના આ ગુંદરને દૂર કરી પાણીને વચ્ચે લાવવાનું છે. તો મુક્તિ માટે તમામ આશ્રમને બંધ કરવાનું છે, પણ હમણાં થોડું થોડું રહેશે. अभी हमारी हमारी वो कक्षा नहीं आई है कि सब आश्रव को हम बंद कर दें, तो थोड़े बहुत आश्रव रहेंगे। अभी हमें अशुभ में से शुभ में, शुभ में रहना है। शुभ में रह, रहने की प्रैक्टिस करेंगे, अशुभ छोड़ी देशु, आश्रव तो करेंगे ही, रहना है तो शुभ में रहेंगे और बीच बीच में संवर करते रहेंगे। अब जब हम सामायिक करेंगे, जब हम प्रतिक्रमण करेंगे, जब हम पोरसी, साठ पोरसी वगैरह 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 पौषध करेंगे, तो हम संवर की प्रक्रिया कर रहे हैं, अपने आप को बचा रहे हैं, वैसा सोचकर हम ये सब करेंगे तो स्वयं भगवान ने भी श्रमण सुत्तम में कहा है कि भाई जब तक राह देखनी है तो धूप में खड़े होकर क्यों देखोगे, चलो हाँ छांव में आकर खड़े रहो, एक पेड़ के नीचे आ जाओ। तो वो पेड़ है शुभ, लेकिन अंत में तो उसे भी हमें छोड़ना है, कर्म शुभ कर्म को भी छोड़ना है, लेकिन जब तक यह यात्रा चलती रहती है तब तब तक शुभ कर्म करते रहें और शुभ कर्म से जी ज्यादा हमारा लक्ष्य जो है वो संवर पे रहे, संवर पे रहे। અટકીએ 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 તો કર્મના પાશમાંથી મુક્ત થવાની શીખ આપતું અને તેમાંથી તે માટેની હિંમત આપતું સ્તવન એટલે આ પાંચમું સ્તવન છે। पूरे स्तवन में जो बात आई वो यह बात आई, आगे वापस से हम जरा देख लें तो <clears throat> पद्म प्रभ वो तो नाम ही है केवल, लेकिन भगवान आप और मेरे बीच में जो अंतर पड़ गया है वो किस प्रकार से दूर होगा, यह प्रश्न है। तो उसका कारण समझ में आ गया कि कर्म विपाक के कारण जो ये सब समझते हैं, सब कहते हैं कर्म, फिर आगे की पंक्तियों में कर्म क्या चीज है, उसकी व्यवस्था क्या है, उसके चार जो बंध हैं, फिर उसके जो भेद हैं, मूल हैं, मूल भेद हैं, उत्तर भेद हैं, घाती अघाती है, उसका बंध है, उदय है, उदीर्णा है, सत्ता में है और उसका विच्छेद भी हो सकता है। ऐसी बातें केवल कह दी और फिर कर्म और शरीर, कर्म और आत्मा किस प्रकार से जुड़े हुए हैं उसकी बात बताने के लिए सुवर्ण और मिट्टी का उदाहरण दे दिया और कह दिया कि जब तक संयोग है तब तक संसार है, अगर संसार से मुक्त होना है तो संयोग से मुक्त होना पड़ेगा। संयोग माने जुड़ना, माने attachment, we have to be detached ourselves तो हम भी धीरे धीरे संसार में रहकर भी संसार से पर हो सकते हैं। और वहाँ पे उन्होंने कहा कि अगर बंद का कारण है तो मोक्ष का भी कारण हो सकता है। तो क्या है? आश्रव और संवर दोनों को बता दिया और उन्होंने जैन धर्म का सार बता दिया कि आश्रव हेय है संवर उपादेय है। करने जैसा है संवर और छोड़ने जैसा है आश्रव, ना? <clears throat> सॉरी, आश्रव छोड़ना है, संवर करना है और युंजन जहाँ पे भी जुड़ना आता है उसी के कारण जहाँ जहाँ भी मैं जुड़ता गया तो अपने आप से, जैसे मैं आपके साथ जुड़ता हूँ तो मैं अपने आप से अलग होता हूँ, वैसे ही युंजन करण अंतर तुझ पड़ो तुझ मतलब मेरे अंतरात्मा से ही अंतर पड़ गया तो गुण गुण करने करी भंग उस अंतर को मैं दूर कर सकूँगा। और यही तो ग्रंथों में कहा गया है, ऐसे ही मेरा अंतर जो है वो दूर होगा। और एक दिन ऐसा आएगा, तुझे मुझे अंतर भांज शेरे, बाज से मंगल तूर। ये मंगल ध्वनि जो भगवान के निर्वाण के समय बजी थी, वैसी हमारी एक दिन हमारा भी ऐसा आएगा जब हम भी सिद्धत्व बुद्धत्व को प्राप्त करेंगे। जीव सरोवर अतिशयवाद सेरे आनंद घन रसपूर। तो ऐसी कर्म की व्यवस्था की बात को भी और उससे कैसे मुक्त हुआ जाए उसकी बात को भी यहाँ पे कहा गया। और इस स्तवन में हमने मेरी यथा समझ, मेरी यथा शक्ति मैंने अपनी बात कही है। अर्थघटन को और भी बहुत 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 आगे हो सकता है, लेकिन यहाँ पे हमें विराम लेना होगा। समय अभी हमें ज़्यादा अवधि नहीं दे रहा है। आप सभी को प्रणाम कर, भुवन चंद्र जी महाराज साहब जिनके पास से मैंने ये समझा और आप सभी के सामने रखा, उनको प्रणाम कर, आनंद घन जी की परम चेतना को प्रणाम कर मैं यहाँ बात को विराम करता हूँ। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, जय जिनेन्द्र।
Thank you so much Ramzan भाई। आज ऐसे लग रहा था कि का पूरा रिवीजन भी हो गया और आज कर्म और आत्मा का संबंध और उसकी जो जो तत्व थे वो आज समझ में आए। अब मैं रमज़ान भाई आपकी अनुमति श्रोतागण के प्रश्न है कुछ, सो मैं कहना चाहूँगा श्रोतागण जिसे जिसे प्रश्न है वो हैंड रेज कर सकते हैं।
ज़रूर
हम समय के अनुसार दो तीन प्रश्न ले सकते हैं। गिरीश भाई आप पूछ सकते हैं।
हाँ जी thank you Ramzan भाई बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छी तरह आपने समझाया। It was I can describe in words but you know જડબે સલાક રીતે તમે અંદર ઘુસાડી
अरे <laughs> Ji, thank you so much.
એવું લાગે છે. અચ્છા, મારો પ્રશ્ન હતો જ્ઞેય આપે જે હેય જ્ઞેય
હેય અને ઉપા જ્ઞેય, હેય અને ઉપાદેય.
અને ઉપાધિ માટે આપે જે સમજાવ્યું કે ભાઈ આશ્રવને I mean હેય અને ઉપાધિ અને આશ્રવ અને સંવરને તમે જ્ઞેય નહીં કરો, જાણશો નહીં ત્યાં સુધી તમે એને હેય અને ઉપાધિ કઈ રીતે કરશો?
હા હા હા, ના બરાબર છે. એટલે પેલું તો જાણવાનું જ છે, પણ અહીંયા બે શબ્દો એમણે વાપર્યા છે.
હાજી
હા, પેલું તો જાણવા સિવાય તો કામ જ નથી, એટલે આપણે જ્ઞાન, દર્શન, ચારિત્ર્ય, એમાં એ જ્ઞાન છે, પેલું જાણવું છે.
હાજી
પણ પછી જે જાણીને જાણીએ તો છીએ, પણ આખરે કરવાનું છે.
હાજી
એટલે ધારો કે કદાચ આપણે સમજી લીધું, જાણવું એટલે શું, સમજી લીધું, પણ સમજી લેવાથી કામ નહીં થાય.
હા
We have to do it in action. એટલે હે આ કરવું કરવું કે નહીં, એટલે આ કરવું અને આ છોડવું, આ આપણે કરવું પડશે. એટલે ઇન એક્શન આપણે આને લાવવું પડશે એમ.
હા
એટલે સમજી લેવું એ તો મૂળ પાયો છે, બિલકુલ જ.
હમ,
એટલે જ મેં ત્રણ શબ્દ કયા, જ્ઞેય, હેય અને ઉપાદેય.
હાજી thank you.
જી જી
અને એકચ્યુઅલી જાણવાનું જાણવાનું ખરું પણ માણવાનું નહીં કહી શકાય.
હા, માણવાનું એ માણવામાં જ ઇન્વોલ્વમેન્ટ આવે છે. માણવું એ શબ્દ છે ને એ ઇન્વોલ્વ, આપણે જ્યારે કોઈ વસ્તુ જોઈએ છીએ અને એમાં રસ તરબોળ થઈ જઈએ છીએ, આ તરબોળ થઈ જઈએ છીએ ને ત્યારે ડૂબી જઈએ છીએ, અને ડૂબી જઈએ એટલે તો સ્વાભાવિક.
Yeah right.
અત્યારે હું તળાવને જોઉં છું અને તળાવમાં પડી જાઉં છું અને ડૂબી જાઉં છું, એ બેમાં ફરક છે. એટલે આપણે જોવાનું છે પણ ડૂબી નથી જવાનું. અને ડૂબવાની ડૂબવા જેવી કેટલીક સ્થિતિઓ હશે, આ બધામાં ડૂબવો તો મજા છે, વાંધો નથી, પણ ન ડૂબવા જેવી જગ્યાએ તો ન ડૂબીએ કમસે કમ. જી જી જી. અને કારણ કે ડૂબવાથી સીધું માથું પકડાશે નીચે અને પછી બહાર નીકળવું અઘરું છે, અઘરું છે.
Thank you very much.
A A G, thank you so much Girishbhai, આભાર.
और किसी को कोई प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो हम विराम की ओर आगे बढ़ते हैं। आपको हैंड रेज करना है अगर कोई प्रश्न है तो। आ, आपकी स्क्रीन के ऊपर आइकन रहेगा हैंड का, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है अगर कोई प्रश्न है तो। ठीक है, सो इसी के साथ हम लोग आज के सेशन की विराम की ओर बढ़ेंगे। और विराम देने से पहले मैं आप सब जिज्ञासुओं को कहना चाहूंगा कि जैन फाउंडेशन के अंतर्गत हर रविवार को समाधि शतक नाम के ग्रंथ का स्वाध्याय चलता है, जो कि पूज्यपाद आचार्य देवानंद जी, देवानंदी जी ने रचा हुआ है और बहुत ही सुंदर, उसके अंदर भी आध्यात्म का मार्ग क्या है उसकी हमारी क्लैरिटी और बढ़, बढ़ेगी। सो आप उस स्वाध्याय में भी जुड़े, ऐसी मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं। और इसी के साथ आज के सेशन को विराम देते हैं। विराम देने से पहले जगत के सभी जीवों का कल्याण हो, जगत के सभी जीवों का मंगल हो, जगत के सभी जीव हमारे मित्र हैं, कोई भी हमारा वैरी नहीं है, इस भावना के साथ प्रार्थना।
અણુ પરમાણુ શિવ બની જાઓ, આખા વિશ્વનું મંગલ થાઓ, સર્વે જીવો મોક્ષે જાઓ. ખામેમી સવ્વ જીવે સવ્વે જીવા ખમંતુ મે મિત્તિ મે સવ્વ ભૂવેસુ વૈરમ મજ્જન કેણઈ સર્વથા સૌ સુખી થાઓ, પાપ ના કોઈ આચરો, રાગ દ્વેષથી મુક્ત બનીને સમતા સૌ સમાચરો. प्रणाम रमजान भाई, सभी को।
हाँ जी प्रणाम, सभी को मेरा हार्दिक प्रणाम। हाँ जी सभी।